नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
जम्मू-कश्मीर के अखनूर में आतंकी हमले के बाद एनकाउंटर शुरू हो गया है। सेना के अधिकारियों ने बताया कि सोमवार सुबह सात बजकर छब्बीस मिनट पर लाइन ऑफ कंट्रोल के पास आतंकवादियों ने भटल इलाके में आर्मी एंबुलेंस पर करीब एक दर्जन गोलियां दागी। हमला करने के बाद आतंकवादी भाग गए। इसके बाद सेना ने सर्च ऑपरेशन चलाया। सेना और सुरक्षा बलों की टुकड़ी के बीच भटल इलाके में एनकाउंटर शुरू हो गया, जो अभी जारी है। इससे पहले 24 अक्टूबर को बारमूला में सेना की गाड़ी पर आतंकियों ने हमला किया था, जिसमें 3 जवान और 2 पोर्टर की जान गई थी। अधिकारियों ने बताया कि आतंकवादी आसन मंदिर में एक मोबाइल ढूंढ रहे थे, उन्हें किसी को कॉल करनी थी। इसी दौरान एंबुलेंस गुजरी और आतंकवादियों ने फायरिंग शुरू कर दी। बताया जा रहा है कि आतंकवादी पिछली रात बॉर्डर पार करके अखनूर में आए। जम्मू-कश्मीर में 16 अक्टूबर से अब तक यह पांचवां हमला है। इन मामलों में 3 जवान शहीद हुए हैं, वहीं 8 गैर स्थानीय लोगों की मौत हुई है।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।